क्या दोस्तों आपको पता है कैसे किया था yogmaya ने कंस का वध? जब कंस ने वासुदेव देवकी के छह पुत्रों का वध कर दिया था और सातवें गर्भ में शेषनाग बलराम जी आए, जो रोहिणी के गर्भ में प्रवेश कर प्रकट हुए, तब आठवां जन्म कृष्ण जी का हुआ। साथ ही साथ गोकुल में यशोदा जी के गर्भ में yogmaya का जन्म हुआ, जो वासुदेव जी के द्वारा कृष्ण के mathura में लाई गई थी। जब कंस ने कन्या स्वरूपा उस yogmaya को मारने के लिए पटकना चाहा कि वह हाथ से छूट गई और आकाश में जाकर देवी का रूप धारण कर लिया। आगे चलकर इसी yogmaya ने कृष्ण के साथ योग विद्या और महाविद्या बनके कंस, चाणूर आदि शक्तिशाली असुरों का संहार करवाया।